नमस्कार दर्शकों, मैं हूं ज्योतिषाचार्य मयंक शर्मा और इंडिया न्यूज़ में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दर्शकों, आज हम चर्चा करेंगे न्यूमरोलॉजी के आधार पर 2023 आपके लिए कैसा रहेगा। अगर आपके पास अपनी जन्म पत्रिका नहीं है, जन्म समय नहीं है या जन्म का वर्ष भी आपको सही जानकारी नहीं है और आपको जन्म तिथि अपनी पता है तो उसके हिसाब से हम बता सकते हैं कि आपके लिए यानी कि मूलांक एक से लेके मूलांक नौ वालों के लिए 2023 कैसा रहने वाला है, क्या कुछ इस वर्ष आपको मिलेगा, क्या इस वर्ष जॉब परिवर्तन के योग बनेंगे या नए काम कारोबार की शुरुआत होगी, जो लोग विदेश जाना चाहते हैं क्या उनका सपना पूरा होगा, क्या छात्रों के लिए वर्ष कैसा रहेगा और आपकी सेहत जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है वो कैसी रहेगी। तो पूरी जानकारी हर मूलांक की आपको देंगे। तो शुरुआत कर लेते हैं दर्शकों मूलांक एक की। देखिए, मूलांक एक के स्वामी सूर्य होते हैं और इस वर्ष के जो स्वामी बनने हैं वो केतु बनने हैं। अगर हम 2023 का टोटल कर दें तो सात आता है और जिसके स्वामी केतु हैं। तो मूलांक एक वालों के लिए 2023 जो है कई मायनों में काफ़ी बढ़िया रहेगा। काम कारोबार की स्थिति अच्छी रहेगी, आर्थिक स्थिति मजबूत रहेगी, वैवाहिक जीवन भी आपका अच्छा रहेगा और सुख साधन बढ़ेंगे। लेकिन 2023 में क्या सावधानियां बरतनी चाहिए? देखिए, टकराव से बचना होगा। ये अहम का टकराव भी हो सकता है और रिश्तों में भी टकराव से बच के चलेंगे, वाद विवाद टालेंगे तो इस वर्ष कोई बड़ी समस्या नहीं आने वाली है। और अपनी सेहत का आपको विशेषकर ध्यान देना पड़ेगा क्योंकि सूर्य और केतु का जो ये योग है ये आपको सेहत को खराब कर सकता है। चलिए चर्चा कर लेते हैं मूलांक दो की, जिसके स्वामी चंद्रमा हैं और जिसके प्रभाव के कारण ये बड़े ही चंचल स्वभाव के होते हैं। तो इस वर्ष मूलांक दो वालों आपको अपनी भावुकता पर नियंत्रण रखना है। भावुकता में आके कोई गलत फैसला ना ले लें, उससे बच के चलें। जल्दबाजी में कोई फैसला ना करें, खासकर मार्च और अप्रैल के महीने में। ये वर्ष आपकी सेहत के दृष्टिकोण से थोड़ा सा चिंताजनक रहेगा, सेहत का ध्यान रखें। इस वर्ष वर्कलोड अधिक रहेगा जिसके कारण मानसिक तनाव रह सकता है। बात करते हैं आपके काम कारोबार की, तो काम कारोबार की स्थिति आपकी इस वर्ष अच्छी रहेगी। पहले वर्ष के मुकाबले यानी कि 22 के मुकाबले 23 आपके लिए अच्छा रहेगा, लेकिन आपको भी अपनी सेहत का ध्यान देना है। बात कर लेते हैं मूलांक तीन की। मूलांक तीन वालों आपके लिए वर्ष जो है किसी वरदान से कम नहीं है। काम कारोबार के लिए अच्छा है, मान सम्मान की प्राप्ति होगी, सुख साधन भी बढ़ेंगे। अगर आपकी आयु 30 वर्ष से ऊपर है तो ये वर्ष निश्चित रूप से आपको बड़ी सफलता मिलेगी। अगर आप घर लेना चाह रहे हैं, वाहन लेना चाह रहे हैं तो ये मनोकामना आपकी पूर्ण होगी। अब बात करते हैं मूलांक चार की, जिसके स्वामी राहु हैं। मूलांक चार वालों इस वर्ष में आपको थोड़ा सावधानी रखनी पड़ेगी, अपनी वाणी पर संयम रखना पड़ेगा, अन्यथा आपके बनते बनते काम भाई बिगड़ जाएंगे। क्योंकि वर्ष का स्वामी केतु जो है कहीं ना कहीं विरोधाभास की स्थिति पैदा कर रहे हैं। वाद विवाद से बचें, अपनी सेहत का ध्यान रखें। किसी नए कार्य की शुरुआत करनी है तो जुलाई के बाद करें, चाहे बिजनेस हो या नौकरी परिवर्तन करनी हो तो आपके लिए अच्छा रहेगा। इस वर्ष आर्थिक स्थिति आपकी बहुत अच्छी रहेगी, लेकिन ये वर्ष जो है मिला जुला रहेगा। कुछ महीनों में आपको विशेष सावधानी बरतनी है, जैसे मार्च, जुलाई और सितंबर के महीने में। इन महीनों में सावधानी रखी तो बहुत अच्छा रहेगा।
चलिए चर्चा कर लेते हैं मूलांक पाँच की। मूलांक पाँच वालों जिनके स्वामी बुध हैं, बुध के प्रभाव के कारण ये वर्ष आपके लिए काफ़ी अच्छा रहता हुआ नजर आ रहा है। चाहे आपकी आर्थिक स्थिति हो या सामाजिक स्थिति की बात करें तो आपको उच्च पद की प्राप्ति हो सकती है। जो लोग फिल्म लाइन में हैं या मीडिया लाइन में हैं या अगर आप राजनीति में हैं तो ये वर्ष आपके लिए बहुत ही लाभप्रद रहेगा। यानी कि काम कारोबार के दृष्टिकोण से ये वर्ष आपके लिए मंगलमय रहेगा। इस वर्ष क्या ध्यान रखें, किसी भी तरह के वाद विवाद से आपको ही बचना चाहिए। चलिए चर्चा कर लेते हैं मूलांक छह की, जिनके स्वामी शुक्र हैं। शुक्र के प्रभाव के कारण इस वर्ष आप बहुत ज़्यादा भोग विलासता में रुचि रखेंगे। वैसे मूलांक छह वाले हमेशा ही ऐसे होते हैं, लेकिन इस वर्ष थोड़ा सा आपको सावधान रहना चाहिए, फिजूल खर्ची से बचें और अपनी वाणी पर भी थोड़ा संयम बरतें तो आपके लिए बेहतर रहेगा। काम कारोबार के दृष्टिकोण से ये समय आपके लिए अच्छा है, धन लाभ के योग बनेंगे। मूलांक छह वाले जो विदेश जाने के इच्छुक हैं उनके लिए समय बहुत ही शानदार है। अब चर्चा कर लेते हैं फटाफट से मूलांक सात की, जिनके स्वामी केतु हैं। तो मूलांक सात वालों के लिए ये वर्ष जो लोग आध्यात्म से जुड़े हुए हैं या तकनीकी क्षेत्र से जुड़े हुए हैं उनके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। आपको अपने कार्य में सफलता मिलेगी। नए व्यापार के शुरू होने के योग बन रहे हैं, खासकर मार्च के बाद से। अगर आप नौकरी में परिवर्तन करना चाहते हैं तो उसके भी बहुत ही अच्छे योग रहेंगे। इस वर्ष आर्थिक स्थिति आपके लिए अच्छी रहेगी और किसी भी तरह की कोई सेहत संबंधी परेशानी नहीं रहेगी, तो आपके लिए वर्ष बहुत ही मंगलमय रहेगा। चलिए अब चर्चा कर लेते हैं मूलांक आठ की, जिनके स्वामी जो हैं शनिदेव हैं और वर्ष के जो स्वामी बनते हैं केतु हैं। तो मूलांक आठ वालों इस वर्ष में आपको अपनी सेहत का विशेष ध्यान रखना चाहिए, खासकर अगर आपको ऑर्थराइटिस की दिक्कत है, कफ कोल्ड या एस्थमेटिक प्रॉब्लम है तो वो दिक्कतें बढ़ सकती हैं, या जॉइंट्स पेन रहते हैं तो इस तरह की दिक्कतें बढ़ेंगी। सेहत का ध्यान रखें इस वर्ष में, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बाकी नए कार्य में परिवर्तन करने से बचें या नए कार्य की शुरुआत जो है आपको 2023 में नहीं करनी चाहिए। जो जैसा काम चल रहा है उसी को वैसे ही चलाए रखें तो बेहतर रहेगा। नौकरी पेशा लोगों के लिए मार्च के बाद का समय जो है काफ़ी बेहतर मेरे को रहता हुआ नजर आ रहा है। इस वर्ष शनिदेव की आराधना करेंगे, हल्दी का तिलक लगाएंगे तो आपको विशेष लाभ मिलेगा। चलिए अंत में चर्चा कर लेते हैं मूलांक नौ की, जिसके स्वामी मंगल हैं। मंगल केतु की युति 2023 में टकराव की ओर दिखा रही है। मूलांक नौ वालों गुस्सा करने से बचें, यानी कि क्रोध की अधिकता से इस वर्ष आपको बचना चाहिए। दूसरी बात यह है कि वाहन संबंधी कष्ट रह सकता है। अगर आप स्कूटर, गाड़ी या जो भी चलाएं, मोटरसाइकिल, थोड़ा संभाल कर चलाएं, क्योंकि मंगल केतु के योग के कारण कहीं ना कहीं छोटी मोटी दुर्घटना होने की आशंका है। सावधानी पूर्वक आपको इस समय चलना चाहिए मूलांक नौ वालों। काम कारोबार की बात करें तो ये वर्ष आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा, धन लाभ भी होगा और आपकी कोई मनोकामना पूर्ण हो सकती है। यहाँ आपके विवाह के योग बनते हुए नजर आ रहे हैं, खासकर जून के बाद। तो कुल मिलाकर ये जो वर्ष है आपके लिए काफ़ी अच्छा है, लेकिन अपने आप को विवादों से दूर रखना है और अपनी वाणी पर संयम रखना है। तो दर्शकों, हमने आपको बताया मूलांक के अनुसार 2023 आपके लिए कैसा रहेगा। अगले एपिसोड में कुछ और जानकारी के साथ आपके सामने हाजिर होऊंगा। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।